Welcome to V classes guys. दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Jssc excise constable and Cgl 2022 के लिए jharkhand gk का प्रैक्टिस सेट। जी हाँ दोस्तों, ये सारे के सारे क्वेश्चन झारखंड राज्य से संबंधित सारे सामान्य ज्ञान के प्रश्न हैं। और मैं आपको बता दूं कि आपके एग्जाम्स का जो लेवल होगा दोस्तों बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न पूछने वाले हैं, ठीक है। और हम लोग विथ एक्स्ट्रा कवर करेंगे, that means जो है दोस्तों एक क्वेश्चन से दो चार क्वेश्चन और बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन जेएसएससी के सारे एग्जाम्स में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, तो आप किसी भी जेएसएससी के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। देखिए आप मेरे साथ कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद क्या होगा, जो भी मैं लेटेस्ट वीडियोस अपलोड करूंगा वो नोटिफिकेशंस के माध्यम से आप तक पहुंचेगी और बेनिफिट आप पहले आप उठाएंगे, ठीक है। तो हम लोग जो है दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। और वैसे तो हमने बहुत सारे कवर किए हैं दोस्तों, बहुत सारे टॉपिक्स कवर, कवर किए हैं जेएसएससी से रिलेटेड। तो अपनी आप तैयार बेहतरीन करना चाहते हो तो आप मेरे प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, या तो फिर आप एंड स्क्रीन में आप देख सकते हो बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और लेवल जो होगा दोस्तों, पैटर्न्स जो आने वाले हैं दोस्तों, यही आप, आपके एग्जाम से पूछने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन है दोस्तों कि ताना भगत आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अप्रैल 1914 में हुई थी, ठीक है। तो ताना भगत आंदोलन की शुरुआत जो है दोस्तों अप्रैल 1914 में हुई थी, ओके। देखिए इसे एक्स्ट्रा कवर करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए अगर आपसे पूछा जा सकता है दोस्तों कि इस आंदोलन की शुरुआत जो है दोस्तों कहाँ से हुई थी, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि भगत के आवास से, ठीक है। भगत के आवास, आपको बस इतनी सी बात ध्यान में रखनी है कि भगत के आवास से जो है दोस्तों ताना भगत आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ठीक है। जिसमें दोस्तों छब्बीस हजार, छब्बीस हजार से अधिक आदिवासियों ने पार्टिसिपेट किया था इस आंदोलन में, ठीक है। छब्बीस हजार से भी अधिक आदिवासियों ने पार्टिसिपेट किया था इस आंदोलन में, ठीक है। तो ये बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो स्वतंत्रता सेनानी पोटो सरदार क्या था दोस्तों, तो ये जो थे वो हो जनजाति से बिलोंग करते थे, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट, बात करते हैं दोस्तों एक्स्ट्रा इससे कुछ और जानने की कोशिश करते हैं। तो पोटो सरदार के नेतृत्व में आदिवासियों ने सिंहभूम में बहादुरी से ब्रिटिश सेना का मुकाबला किया था, ठीक है। तो आदिवासियों ने जो है बहादुरी दिखाई थी और सिंहभूम, सिंहभूम क्षेत्र में जो दोस्तों ब्रिटिश सेना से मुकाबला जबरदस्त की थी। तो आपको बस इतना से बात, बात ध्यान में रखना है। थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। देखिए जो भी क्वेश्चंस में अगर एक्स्ट्रा गेन हो रहे हैं दोस्तों, एक्स्ट्रा कवर हो रहा है, तो वहां से हम लोग कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं दोस्तों कि नेक्स्ट क्वेश्चन में, तो उन्नीस सौ चौवन के छोटा नागपुर संयुक्त संघ का अध्यक्ष कौन था, तो ये दोस्तों सुखदेव महतो थे, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और बस इसी इतना ही। देखिए बात करते हैं नाइन्टी फोर क्वेश्चन की, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों के प्रमुख नेता कौन थे दोस्तों, तो ये राजा अर्जुन सिंह जी थे, ठीक है। आपको याद रखना चाहिए कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति में संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों के जो प्रमुख नेता हुआ करते थे वो अर्जुन सिंह हुआ करते थे, ठीक है, ओके, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। और ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपके जो है एग्जाम से पूछे जाएंगे और आपके एग्जाम्स में जो दोस्तों पैटर्न्स, पैटर्न्स और लेवल जो है दोस्तों बस यही होने वाले हैं। तो आप जो है मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रखें और शुरू से अंत तक सेशन को जरूर देखो, आप यहाँ से बहुत कुछ गेन कर सकते हो। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो महाभारत में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था, तो ये जो था दोस्तों सी ऑप्शन देता पुंडरीक देश, पुंडरीक देश के नाम से जो है महाभारत में झारखंड को ना जाना जाता था, ठीक है, आपको पता होना चाहिए।
और देखिए इससे एक्स्ट्रा कुछ जानने की कोशिश करते हैं तो देखिए जो है झारखंड का नाम पुंडरीक देश तो मिलता ही है। झारखंड का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ मिलता है दोस्तों, तो एतरे ब्राह्मण में, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि झारखंड का सर्वप्रथम एतरे उल्लेख जो मिलता है दोस्तों वो एतरे ब्राह्मण में मिलता है और पुंडरू नाम से हुआ था, ठीक है, पता होना चाहिए पुंडरू नाम से हुआ था, ओके। तो क्वेश्चन है दोस्तों नेक्स्ट की झारखंड राज्य की स्थापना किस वर्ष में हुई थी दोस्तों, तो ये क्वेश्चन जो है दोस्तों इजी रहने वाले हैं। तो देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके जो एग्जाम्स में दोस्तों लेवल ऐसे ही रहने वाले हैं। इजी के क्वेश्चन दोस्तों आपको जो है सिक्सटी टू सेवेंटी क्वेश्चन जो है वो इजी के रहेंगे, ठीक है। मॉडरेट की बात करें दोस्तों तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी क्वेश्चन जो है दोस्तों वो मॉडरेट रहेंगे। और हार्ड की बात करें दोस्तों तो फाइव फाइव परसेंट रहेंगे। That mean जो है एक दो क्वेश्चन रहने वाले हैं हार्ड के। आ, बाकी जो क्वेश्चंस मिलेंगे दोस्तों ईजी के मिलेंगे और थोड़ी सी मॉडरेट का, ठीक है। तो ऐसे ही पैटर्न्स रहने वाले हैं आपके एग्जाम्स में, don't worry about it, ठीक है। आप मेरे साथ कंटिन्यू बनाए रखें और सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो बात है दोस्तों कि झारखंड राज्य की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, तो दो हज़ार में हुई थी, ठीक है। पंद्रह नवंबर, आपको याद रखना है कि पंद्रह नवंबर 2000 को हुई थी दोस्तों। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब इसकी स्थापना करी गई थी तो हमारे देश का ये अट्ठाईसवां राज्य के तौर पे इसकी स्टैब्लिश करी गई थी इसकी, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और बस दोस्तों इस इस इससे इतना ही। और बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। तो झारखंड में कितने जिले हैं आपको ये बताना है, ठीक है। तो ये है दोस्तों ट्वेंटी फोर जिले हैं, आपको पता होना चाहिए ट्वेंटी फोर डिस्ट्रिक्ट हैं हमारे। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि झारखंड पार्टी के संस्थापक थे, तो झारखंड पार्टी के जो संस्थापक थे दोस्तों ये जयपाल सिंह माने जाते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए एक्स्ट्रा कुछ जानने की कोशिश करते हैं, आपसे पूछा सकता है कि झारखंड पार्टी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, तो पाँच मार्च पाँच मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुई थी, ठीक है। पाँच मार्च उन्नीस सौ उनचास को झारखंड पार्टी की स्थापना हुई थी, आपको पता होना चाहिए जयपाल सिंह के द्वारा, ओके। और बस इस इतना ही दोस्तों। देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है दोस्तों, तो ये पलाश है, ठीक है। झारखंड का राजकीय फूल पलाश है। पक्षी की बात करें दोस्तों तो कोयल है, और पशु की बात करें दोस्तों तो हाथी है, ठीक है। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो बस इस इतना ही दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे दोस्तों, तो ये ये सबको पता होगा दोस्तों, ये जो थे प्रभात कुमार जी थे, ठीक है। और इससे कुछ एक्स्ट्रा अगर आपसे पूछा पूछ पूछ सकता है दोस्तों, तो इस इनका कार्यकाल जान लेते हैं। देखिए इनका कार्यकाल जो था पंद्रह नवंबर दो हज़ार से पंद्रह नवंबर दो हज़ार से तीन फरवरी दो हज़ार दो तक, ठीक है, तीन फरवरी 2002 तक। That mean दोस्तों दो साल जो है वो कार्यकाल रहा था इनका, ठीक है। तो हमारे झारखंड स्टेट में जो है दोस्तों कोई भी जो है कोई भी गवर्नमेंट का वो स्टैब्लिशमेंट लॉन्ग नहीं हो पाई है, तो यहाँ जो है तख्ता पलटती रहती है। Don't worry about it, हम लोग को पॉलिटिक्स से मतलब नहीं है, हम लोग जो है दोस्तों इंडियन पॉलिटिक्स से मतलब रखते हैं और दोस्तों झारखंड पॉलिटिक्स से मतलब रखते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन है दोस्तों कि झारखंड राज्य मुख्यतः किस जलवायु क्षेत्र के तहत आता है, तो ये दोस्तों उष्णकटिबंधीय मानसून जो है इसके तहत जो है इस जलवायु क्षेत्र के तहत आता है, आपको पता होना चाहिए। और ये क्वेश्चन पूछे गए दोस्तों और बार बार पूछे जाते हैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। और बस इसी इतना ही दोस्तों, ठीक है। देखिए बात करते हैं झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है जहां जल सौ मीटर की ऊंचाई से गिरता है, तो ये है दोस्तों Hundru, B option will be right answer question. तो हुंड्रू है दोस्तों जो झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और जहां जल 100 मीटर की ऊंचाई से गिरता है, ठीक है। और इसकी हाइट की बात करें दोस्तों तो हाइट है दोस्तों 320 फीट, ठीक है। इसकी हाइट की बात करें तो 320 फीट है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों, तो रजरप्पा किन नदियों के संगम पर अवस्थित है? तो रजरप्पा जो है दोस्तों ये दामोदर भेरा, दामोदर भेरा जो है दोस्तों इन नदियों के संगम पर जो है दोस्तों रजरप्पा अवस्थित है। ओके, आपको पता होना चाहिए। देखिए रांची से, देखिए इससे एक्स्ट्रा जो है फैक्ट जाने की कोशिश करते हैं तो देखिए रांची से 80 किलोमीटर के दूर पर रामगढ़ चित्रपुर रोड पर स्थित रजरप्पा एक शक्तिपीठ है। ओके, शक्तिपीठ है दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। और रजरप्पा दामोदर और भैरवी या भेरा नदियों के संगम पर अवस्थित है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये देखिए भेरा जो है ना दोस्तों इसको भैरवी भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, भैरा के जगह पे भैरवी दे देगा तो आप कंफ्यूज नहीं होना आपको, ठीक है। तो दामोदर और भेरा के बीच में दोस्तों राजरप्पा जो है वो अवस्थित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और 80 किलोमीटर के दूर है दोस्तों, रांची से जो है 80 किलोमीटर की दूरी पे है, ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों, इसे इतना ही। देखिए तिलैया बांध इस नदी पर स्थित है, तिलैया बांध किस नदी पर स्थित है दोस्तों आपको ये बताना है। तो ये दोस्तों बराकर नदी पे जो है दोस्तों स्थित है तिलैया बांध, ठीक है। देखिए इसकी इस और एक्स्ट्रा जानने की कोशिश करते हैं। देखिए तिलैया बांध झारखंड के कोडरमा जिले में स्थित है, ठीक है। इस पहली बात तो ये है कि जो है दोस्तों कोडरमा जिले में स्थित है, ओके, कोडरमा जिले में स्थित है। और नदी इसका निर्माण दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, ठीक है। आपको याद रखना है कि तिलैया बांध का जो निर्माण है वो उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो दोस्तों झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार की फसलें पैदा होती हैं? दोस्तों ये चार प्रकार की फसलें पैदा होती है, ठीक है। देखिए कुछ डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इनमें देखिए कौन कौन से सीजन आते हैं। देखिए भदई, ठीक है, भदई फसलें होती हैं, ठीक है, अगहनी फसल होती है, अगहनी फसल, फिर रबी फसल होती है, ठीक है। और फिर बात करें तो अन्य प्रकार की ग्रीष्मकालीन सब्जियों तथा मौसमी फलों की खेती शामिल है दोस्तों इसमें। तो टोटल जो है चार तरह की जो है, चार प्रकार के जो है दोस्तों फसलें पैदा की जाती है हमारे झारखंड में, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए बात करते हैं इस क्वेश्चन की, तो किसी वस्तु का सीधा लाभ स्थानांतरण में झारखंड देश का पहला राज्य बना है। दोस्तों ये किरोसिन तेल में जो है दोस्तों आ, सीधा लाभ हस्तांतरण में झारखंड देश का पहला राज्य बना था, ठीक है। और देखिए इसकी जो बात करें दोस्तों तो देखिए झारखंड राज्य के चार जिले, ठीक है, चतरा, हजारीबाग, खूंटी और जामताड़ा, ठीक है। तो इनमें जो है दोस्तों किरोसिन तेल का प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण शुरू करने वाला पहला देश का प्रथम राज्य था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो बस इस इतना ही। देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो झारखंड के कितनी प्रतिशत आबादी कृषि कार्यों में लगी हुई है? तो झारखंड में बताना दोस्तों कितनी प्रतिशत जो है दोस्तों आबादी कृषि कार्यों में लगी हुई है। तो ये जो है दोस्तों 70.63, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों 70.63 जो है इतनी जो है दोस्तों आबादी कृषि कार्यों में लगी हुई है हमारे झारखंड स्टेट में, ठीक है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो आप देख रहे हो दोस्तों, ये सारे के सारे जो है झारखंड के सामान्य परिचय से ली गई है, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन जो है इससे झारखंड झारखंड के सामान्य परिचय से ली गई है। तो हम लोग जो है दोस्तों स्टार्टिंग से जो है वो स्टार्ट की है सेशन को, तो प्रैक्टिस आप मेरे साथ बनाए रखिए और सब्सक्राइब कर सकते हैं आप मेरे साथ कंटिन्यूटी बनाए रखने के लिए, ठीक है। चलिए ठीक है, बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ आप क्वेश्चन देख सकते हो कि तुरामडीह में किस खनिज का खनन होता है, ठीक है। तुरामडीह में किस खनिज का खनन होता है दोस्तों? तो, तो ये होता है दोस्तों डी ऑप्शन दोस्तों यूरेनियम का, ठीक है। तो यूरेनियम का होता है, बस आपको इतनी सी बात ध्यान में ध्यान में रखनी है। देखिए तुरामडीह जो दोस्तों पूर्वी सिंहभूम में अवस्थित है, ठीक है, पूर्वी सिंहभूम में अवस्थित है, आपको पता होना चाहिए। यूरेनियम खनिज का खनन किया जाता है। यह जादूगोड़ा से लगभग 24 किलोमीटर, ठीक है, ये जादूगोड़ा से लगभग 24 किलोमीटर वेस्ट में स्थित है, ठीक है। आपको बस इतने ही ध्यान में रखनी है आ, बस, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों, झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो ये जो है दोस्तों लाल मिट्टी पाई जाती है। आपको पता होना कि झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में जो है दोस्तों लाल मिट्टी पाई जाती है, ओके। और देखिए झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में लाल मिट्टी पाई जाती है। झारखंड में लाल मिट्टी की प्रधानता छोटा नागपुर क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है। आपको पता रख होना चाहिए कि झारखंड में जो है दोस्तों छोटा नागपुर पठार में जो है दोस्तों प्रधानता लाल मिट्टी की सबसे ज्यादा पाई जाती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं वन वन जीरो एक सौ दस क्वेश्चन की। तो हजारीबाग अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो ये दोस्तों हजारीबाग में ही स्थित है, ओके। और देखिए इस अभ्यारण्य की स्थापना जो दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में करी गई थी, ठीक है। आपको इतनी सी बात ध्यान में रखनी है कि हजारीबाग अभ्यारण्य की बात करें तो उन्नीस सौ छिहत्तर में इसके स्टैब्लिश करी गई थी, ठीक है। चलिए बात करते हैं दोस्तों एक सौ ग्यारह क्वेश्चन की। तो संथाल परगना काश्तकारी कानून कब लागू हुआ था दोस्तों? तो संथाल परगना काश्तकारी कानून की बात करें दोस्तों तो ये अठारह सौ सत्तावन में हुई थी, ठीक है। तो आपको याद रखना है दोस्तों कि संथाल परगना काश्तकारी कानून जो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में पारित की गई थी, ठीक है। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो पाइका क्या है दोस्तों? तो पाइका जो है दोस्तों वो नृत्य है, ठीक है, एक प्रकार का जो दोस्तों नृत्य है पाइका, ठीक है। देखिए पाइका झारखंड का नृत्य जो रंग बिरंगे सैनिक वेश में धनबाद तथा बोकारो जिलों में किया जाता है, ठीक है। तो धनबाद और बोकारो जिलों में बोकारो बोकारो जिलों में जो दोस्तों ये सारे के सारे जो है दोस्तों नृत्य किए जाते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और रंग बिरंगे सैनिक वेश में किए जाते हैं, ठीक है, ओके। चलिए बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो Indian Institute of Technology, Indian School of Mines की स्थापना कब हुई थी? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि उन्नीस सौ छब्बीस में हुई थी, ठीक है। तो इंडियन स्कूल ऑफ माइंस इसकी स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ छब्बीस में हुई थी, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। और भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने इसका उद्घाटन किया था। तो इसका उद्घाटन कौन कौन किया था दोस्तों? तो लॉर्ड इरविन किया था, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, इरविन, ओके। चलिए बस इसी तरह ही बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों। तो आप फोर्टीन क्वेश्चन देखते हो, वन फोर्टीन, सोहराई किस जनजाति का सबसे बड़ा त्यौहार है? तो सोहराई की बात करें दोस्तों संथाल, संथाल जनजाति का जो है सब सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है दोस्तों, ठीक है। और देखिए सोहराई त्यौहार झारखंड की संथाल जातियों का एक लोकप्रिय त्यौहार है। यह दीपावली के दौरान मनाया जाता है। कब मनाया जाता है दोस्तों? तो दीपावली के दौरान जो दोस्तों ये त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। ये बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो आ, किस जनजाति का एकमात्र अस्तित्व केवल झारखंड में दोस्तों? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो डी ऑप्शन तो बिरजिया, बिरजिया का बिरजिया जनजाति का एकमात्र अस्तित्व केवल झारखंड में स्थित है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बस इतना ही। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो कोचे कड़बा नाटक के रचनाकार कौन है दोस्तों? तो कोचे कड़बा नाटक के रचनाकार जो है दोस्तों, ए ऑप्शन दोस्तों सोलेमान मुर्मू।
तो आपको याद रखना है दोस्तों कि कोचे कड़वा नाटक के रचनाकार दोस्तों सोलेमान मुर्मू है। ये क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हैं, आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। तो बस इस इतना ही। और चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों। ये बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम कहाँ स्थित है दोस्तों? तो आपको याद रखना है दोस्तों कि मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम जो है वो बोकारो में स्थित है, ठीक है। बस इस इतना ही। देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का नेतृत्व कौन करता है दोस्तों? तो देखिए इसकी बात करें तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या डिप्टी कमिश्नर करते हैं, जिला दंडाधिकारी या फिर जिला समाहर्ता, दोनों में से कोई भी कर सकता है दोस्तों, ठीक है। बस इतना ही। देखिए बात करते हैं झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि से गौरवान्वित किया गया था। तो परमवीर चक्र की उपाधि से गौरवान्वित जो सबसे पहले हुए थे दोस्तों वो एल्बर्ट एक्का हुए थे, आपको याद रहना चाहिए और पता होना चाहिए दोस्तों। देखिए झारखंड के गुमला जिले में जन्मे एल्बर्ट एक्का, तो ये गुमला के रहने वाले थे ना। तो 1971 में दोस्तों, 1971 में इनको परमवीर चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। बस इस इससे इतना ही। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। This is the last question of this session. देखिए केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान की बात करें तो ये रांची में ही स्थित है, ठीक है। केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान जो है दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठारह में, ठीक है। आपको याद रखना है कि इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठारह में, ठीक है। सो I hope आपने बहुत इंजॉय किया दोस्तों, आपने बहुत कुछ गेन किया। तो मैं आपको बोलना चाहूँगा कि मेरे चैनल पे जो है वो आ, सारे टॉपिक वाइज सिलेबस जो है दोस्तों, सारे सिलेबस की जो है दोस्तों टॉपिक वाइज यहाँ पे प्रिपरेशन की जाती है, तैयारी की जाती है। तो जेएसएससी की तैयारी करते हो या फिर एसएससी की करते हो या फिर रेलवे की करते हो, डजेंट मैटर दोस्तों, आप जो है इस, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपकी और बेहतरीन हो सकती है तैयारी दोस्तों।